तो आप लोग यहाँ देखो, बिना इनकम प्रूफ के ही मुझे फ्लिपकार्ट से कितना personal loan मिल रहा है। नमस्कार दोस्तों, flipkart personal loan या एक्सिस बैंक personal loan जो कह लो दोनों सेम है, जो कि फ्लिपकार्ट एक्सिस बैंक के साथ टाई अप है और टाई अप होकर के फ्लिपकार्ट खुद अपना personal loan प्रोवाइड नहीं करती, वो एक प्लेटफॉर्म बनके एक्सिस बैंक का personal loan सभी कस्टमर्स को प्रोवाइड कराती है। लेकिन इसमें फर्क इतना है कि अगर फ्लिपकार्ट से personal loan लेने आते हो तो लगभग एटी परसेंट तक का चांस है कि loan बिना इनकम प्रूफ के आपको मिल जाएगा, और यदि एक्सिस बैंक से personal loan लेने आते हो तो फिर क्या होता है कि इनकम प्रूफ चाहिए, ये डॉक्यूमेंट चाहिए, वो डॉक्यूमेंट चाहिए, आप एलिजिबल नहीं हो पाए, बहुत सारा लफड़ा है भाई। इसलिए बहुत सारे लोग क्या करते हैं ना कि डायरेक्टली वो एक्सिस बैंक से साथ ना जा करके वो फ्लिपकार्ट से ही personal loan लेते हैं, जो कि इनडायरेक्टली वो एक्सिस बैंक का ही personal loan है। देखो फ्लिपकार्ट बहुत बड़ा मार्केट नेटवर्क है, इस चीज को एक्सिस बैंक भी अच्छे से समझती है। तो एक्सिस बैंक ने फ्लिपकार्ट के साथ टाई अप करके वो खुद का क्रेडिट कार्ड और loan भी सभी कस्टमर्स को प्रोवाइड करने लगी। इसमें एक्सिस बैंक कहता क्या है कि हम एक्सिस बैंक के साइट से जो loan अप्लाई कराएंगे उसी एक्सिस personal loan को हम फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन पर भी देंगे। देखो flipkart personal loan बस दो से तीन मिनट का प्रोसेस है भाई, दो से तीन मिनट में स्टेप बाय स्टेप हम आपको बताएंगे कि loan लेना कैसे है। लेकिन उससे पहले हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जानेंगे, फिर हम loan अप्लाई करेंगे और उसके बाद बाकी का सारा बचा हुआ डिटेल जैसे फीचर्स क्या है, बेनिफिट क्या है, इसका रेट ऑफ Interest क्या है, Charges क्या है, टर्म्स एंड कंडीशंस क्या क्या है, हर एक पहलू को भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो बिना देर किए आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखो एक्सिस बैंक ही नहीं बल्कि सभी बैंकें जानती है कि अगर हम फ्लिपकार्ट अमेजोन जैसे शॉपिंग ऐप को पकड़ के रखते हैं जिसका इतना अच्छा मार्केट नेटवर्क है, अगर हम इसे पकड़ के रखते हैं तो हमारा प्रॉफिट जो है वो करोड़ों में होगा, ठीक है। इस चीज को सभी बैंक जानती है। अब जैसे कि एक्सिस बैंक ने फ्लिपकार्ट के साथ टाई अप किया था, टाई अप करके इन्होंने क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया, अब इन्होंने एक्सिस बैंक का जो personal loan है वो फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन से भी देना शुरू कर दिया। अब ये ताजुब वाली इसमें तो कोई बात ही नहीं है, लेकिन एक्सिस बैंक का जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है ना वो कुछ अलग है और flipkart personal loan का जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो कुछ अलग है। जिसके एलिजिबिलिटी को लेकर फ्लिपकार्ट कहता है कि जो व्यक्ति यहां से personal loan लेना चाहते हैं उनका एज मिनिमम 21 ईयर और मैक्सिमम 55 ईयर तक होना चाहिए at the time of maturity. मतलब 21 ईयर से आपको यहां से personal loan मिलना चालू हो जाएगा, लेकिन मैक्सिमम 53 ईयर तक loan मिलेगा और पचपनवें साल तक यानी 55 ईयर तक सारे loan अमाउंट का Repayment हो जाना चाहिए। सिविल स्कोर में नो कंप्रोमाइज, 720 या 750 आपका सिविल स्कोर होना ही चाहिए और सबसे बड़ी बात आप एक इंडियन होने चाहिए। इसके अलावा बाकी सारी बातें बस कहने की बातें, जैसे कि आप एक सैलरीड पर्सन होने चाहिए, सेल्फ एम्प्लॉयड होने चाहिए। अगर सैलरीड पर्सन है तो फिर नेट मंथली सैलरी जो है वो 20,000 या उससे ज्यादा होना चाहिए। अगर सेल्फ एम्प्लॉयड है तो फिर आपका ईयरली टर्नओवर मिनिमम 2.5 लाख का होना चाहिए या फिर उससे ज्यादा होना चाहिए, वर्किंग एक्सपीरियंस होना चाहिए। उसी तरह से ये वो this that ये सब कहने की बातें हैं। अगर आपका एज 21 से लेकर के 55 के बीच में रहता है, अगर नेशनैलिटी इंडियन रहता है और सिविल अगर ठीक ठाक रहता है ना, तो पता है इसके साथ आप एक काम और करना, वो क्या करना भाई कि फ्लिपकार्ट का जो आईडी है, जिस नंबर से आपने लॉगिन कर रखा है, जिससे loan लेना चाहते हो, उस आईडी से आप क्या करना कि अच्छा खासा आप शॉपिंग कर लेना, ठीक है। अगर अपना शॉपिंग आप नहीं कर सकते हो, किसी अदर व्यक्ति का शॉपिंग कर देना, उसका ना तो किसी अदर व्यक्ति का, उसका ना तो किसी और अदर व्यक्ति का, पैसे लेकर के शॉपिंग कर लेने में क्या दिक्कत है। उस, उस व्यक्ति से पैसे ले लोगे, मान लिया जाए किसी व्यक्ति को जूते की जरूरत है तो उस आईडी से शॉपिंग ना करके अपने आईडी से ही शॉपिंग कर देना, मतलब लगना चाहिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पूरा होना चाहिए, लगना चाहिए फ्लिपकार्ट को कि हाँ ये बंदा खर्चीला, अगर हम इसे personal loan नहीं देंगे तो फिर किसे देंगे। देखो इस ट्रिक की मदद से ना तो आप यहाँ से मैक्सिमम 2-3 लाख तक का loan के लिए एलिजिबल हो ही जाओगे। ऐसे अगर इंस्टेंट personal loan तो आपको यहाँ से 5 लाख तक का अगर डॉक्यूमेंटेशन सही रखते हो आप, अगर आपका सिबिल सही रहता है, इनकम सही रहता है, तो फिर यहाँ से मैक्सिमम आपको इंस्टेंटली 5 लाख तक का personal loan तो मिल ही जाएगा। लेकिन अगर इस ट्रिक पे आप आते हो कि अगर आपके पास इनकम प्रूफ नहीं है, without income proof personal loan चाहिए, तो ये ट्रिक तो फॉलो करना ही होगा। देखो flipkart personal loan apply करने के लिए आपको यहां आना होगा फ्लिपकार्ट एप्लीकेशंस पे। ऐप ओपन करने के बाद इस तरह का डैशबोर्ड सबके सामने दिख रहा होगा। यहाँ हम लोगों को अकाउंट सेक्शन में चले आना है भाई। यहाँ नीचे अकाउंट सेक्शन जो दिख रहा है, अकाउंट लिखा हुआ, इसे क्लिक करना है। अकाउंट पे आने के बाद यहाँ कई तरह का ऑप्शन आपके सामने दिख रहा होगा, ठीक है। ऑर्डर्स का, कूपन का, हेल्प सेंटर का, personal loan का, क्रेडिट कार्ड का, पे लेटर का, प्लस मेंबरशिप का, एड्रेस का, वॉलेट का, लैंग्वेज का, इस तरह का कई सारा ऑप्शन आपको दिख रहा होगा। अगर इन सारे ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन आपको नहीं दिख रहा है तो फिर ऐप को अच्छे से अपडेट कर लेंगे, ऑप्शन आपको दिख जाएगा। इसमें से हम लोगों को क्रेडिट ऑप्शन पे आना है, जिसमें कि personal loan है। यहाँ personal loan को क्लिक करना है। जिसका personal loan का ऑप्शन नहीं आ रहा है, मैं फिर से कह रहा हूं कि एप्लीकेशन को अच्छे से अपडेट कर लें। उसके बावजूद अगर नहीं आता है तो फिर 2-4-10 दिन तक अपने आईडी से अच्छे से शॉपिंग कर लें। अगर अपना ना हो तो किसी दूसरे का शॉपिंग कर दें। मतलब पैसा लेने के बाद ऐसा नहीं कि खुद के पैसे से दूसरे का शॉपिंग कर दो, ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं, ठीक है। तो फिर आपके आईडी पे भी personal loan का ऑप्शन आ जाएगा। चलिए यहां हम लोगों को personal loan को क्लिक करना है। अगले पेज में एप्लीकेशन पेज जो है वो शुरू हो जाता है, ठीक है। यहाँ फ्लिपकार्ट कहता है कि यहाँ हम अभी कस्टमर से प्रोसेसिंग फीस जो है वो नहीं चार्ज कर रहे। प्रोसेसिंग फी अभी चाहे जितना भी हो, लेकिन जो लिमिटेड पीरियड ऑफर है ना, इस लिमिटेड पीरियड ऑफर में अभी हम कस्टमर से प्रोसेसिंग फीस नहीं लेंगे। 0% का प्रोसेसिंग फीस है, 12.5% का रेट ऑफ Interest लगेगा। ऐसा फ्लिपकार्ट कह रही है, मैं नहीं कह रहा हूं, आप खुद यहां सामने देख सकते हो। और बिना डॉक्यूमेंट्स के, बिना इनकम प्रूफ के आपको loan मिल जाएगा। ये लिमिटेड पीरियड ऑफर है भाई। फिर जब लिमिटेड पीरियड ऑफर खत्म हो जाएगा तो प्रोसेसिंग फीस जो है वो लगने लगेगा और रेट ऑफ Interest भी मे भी बढ़ जाए। तो अगर आप लोग loan लेना चाहते हो और अभी सोच ही रहे हो तो यहां से इंस्टेंटली 5 लाख तक का personal loan उठा सकते हो।
तो चलिए यहाँ पहले कॉलम में अपना पैन नंबर एंटर करना है, दूसरे में डेट ऑफ बर्थ एंटर करना है, फिर जेंडर को सेलेक्ट करके बॉक्स को टिक करके कंटिन्यू को क्लिक करना है। कंटिन्यू करने के बाद अगले पेज में वर्किंग डिटेल एंटर करना होगा, जिसमें सैलरीड हो या सेल्फ एम्प्लॉयड हो उसे सेलेक्ट करना है। अगर आपने सैलरीड को सेलेक्ट किया है तो फिर कंपनी नेम, उसके नीचे मंथली इनकम, इन सबको फिल करना है। और अगर आपने सेल्फ एम्प्लॉयड को सेलेक्ट किया है तो फिर इंडस्ट्री टाइप आपका क्या है और उसके नीचे आपका एनुअल टर्नओवर क्या है, जो कि ढाई लाख से कम नहीं होना चाहिए, उसे फिल करना है। इन दोनों को अच्छे से फिल करके और व्यू loan ऑफर को क्लिक कर देना है। इसके बाद आप लोग जितने loan अमाउंट के लिए एलिजिबल होगे वो आपको पता चल जाएगा। अगर आप लोग एलिजिबल नहीं भी होते हो वो भी आपको पता चल जाएगा कि आप लोग एलिजिबल नहीं हुए हो, लेकिन आप लोग जितने loan अमाउंट के लिए एलिजिबल होते हो वो सबके स्क्रीन पे दिख जाएगा भाई। अब जैसे कि देखो मैं यहाँ कितने loan अमाउंट के लिए एलिजिबल हो चुका हूँ। यहाँ से प्रोसेस आगे बढ़ाने के लिए आप लोग अच्छे से देख लो, यहाँ से प्रोसेस आगे बढ़ाने के लिए आपको जितने loan अमाउंट का जरूरत हो ना, जितने loan अमाउंट के लिए आप मान लिया जाए जैसे दो लाख के loan अमाउंट के लिए एलिजिबल हुए हो तो दो लाख के अंदर तक आपको जितने loan अमाउंट का जरूरत है उसे यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे या फिर फिल कर लेंगे। उसके बाद नीचे कितने महीने के लिए loan लेना है यानी Repayment टेन्योर आप कितना सेलेक्ट करते हो उसे आपको चुनना होगा। यहाँ मिनिमम छह महीने से लेकर मैक्सिमम साठ महीने का समय मिलता है, ठीक है। और कितने मंथ्स के टेन्योर पे कितना ईएमआई गिरेगा हर महीने वो भी सामने बताया रहेगा। अपने अपने क्षमता के अनुसार हम लोग क्या करेंगे कि अपना Repayment टेन्योर जो है वो सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है जी। उसके बाद कंफर्म एंड कंटिन्यू को क्लिक करना है। तब एक loan समरी और Repayment डिटेल का पेज सामने आएगा, जिसमें कितना loan आप ले रहे हो, प्रोसेसिंग फीस क्या लग रहा है, Interest क्या लग रहा है, मंथली ईएमआई कितना बन रहा है, टेन्योर क्या है, ये सब बताया हुआ रहेगा। यहां से प्रोसेस आगे बढ़ाने के लिए कंटिन्यू करना है। अगले पेज में इस बॉक्स को टिक करके कंफर्म एंड कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद ऑटो सेटअप का पेज खुलेगा, जिसमें सबको अपना बैंक अकाउंट ऐड करना होगा। देखो ऑटो सेटअप कस्टमर्स के लिए बहुत अच्छा होता है। मान लिया जाए अगर देखो बैंक Repayment के लिए दो ऑप्शन देती है, एक होता है ऑनलाइन आप खुद से पे कर सकते हो या फिर दूसरा होता है ऑटो सेटअप, मतलब बैंक खुद एक बार हिट मारेगी और हिट मार के आपका पैसा जो उस अकाउंट से जिस अकाउंट को आपने लिंक किया है उससे पैसे खींच लेगी उसी डेट को, सेम डेट को, जिस डेट को आपका ईएमआई बनता है, ठीक है जी। तो ये ऑटो सेटअप का मतलब होता है बहुत अच्छा है कस्टमर्स के लिए कि अगर कस्टमर्स भूल भी गया ऑनलाइन पेमेंट करना तो फिर बैंक जो है वो ऑटो सेटअप से पैसे खींच लेती है। बस इसमें करना क्या होता है कि उस अकाउंट में जिस अकाउंट को आपने लिंक किया है उस अकाउंट में ईएमआई डेट से एक दो दिन पहले तक पैसा जमा कर देना होता है, फिर आपका टेंशन खत्म, बाकी का काम बैंक करेगी। तो हम लोग जिस अकाउंट के माध्यम से loan लेना चाहते हैं, जिस अकाउंट का अच्छा खासा ट्रांजेक्शन रहता है, जिसमें सैलरी अकाउंट है या फिर अच्छा खासा आपका करेंट अकाउंट है, हम लोग उस अकाउंट को यहाँ लिंक कर देंगे। तो अकाउंट को लिंक करने के लिए यहाँ बैंक का नेम सर्च करना है, फिर नेट बैंकिंग या डेबिट कार्ड का कोई एक ऑप्शन सेलेक्ट करना है, उसके बाद अकाउंट नंबर फिल करके कंटिन्यू करना है। फिर अगर आपने डेबिट कार्ड सेलेक्ट किया था तो डेबिट कार्ड का डिटेल एंटर करके सबमिट करना है।
तब रजिस्टर्ड नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ फिल करके अप्रूव्ड करना है, ठीक है जी। उसके बाद केवाईसी के लिए एक पेज खुलेगा जिसमें पहले केवाईसी का डिटेल आपको एंटर करना होगा, जैसे कि आधार नंबर, फादर्स का फर्स्ट नेम लास्ट नेम, उसी तरह से नीचे मदर्स का फर्स्ट नेम लास्ट नेम, आपका मैरिटल स्टेटस और ईमेल आईडी, इन सभी कॉलम को फिल करके बॉक्स को टिक करते हुए कंटिन्यू करना है। फिर कुछ देर का समय लगेगा और Video KYC स्टार्ट हो जाएगा। अगर कुछ परमिशन मांगे तो परमिशन आप दे देना, केवाईसी आपका स्टार्ट हो जाएगा। फिर केवाईसी कंप्लीट होने के बाद आपका एप्लीकेशन जो है वो सबमिट हो जाएगा, ठीक है जी। आपको एक एप्लीकेशन नंबर मिलेगा, जैसा कि आप यहाँ स्क्रीन पे भी देख सकते हो, आपको एक एप्लीकेशन नंबर मिलेगा और साथ में कितने देर में loan अमाउंट आपके अकाउंट में आता है वो भी सामने बताया रहेगा। For your kind information, loan amount उसी अकाउंट में आएगा और ईएमआई भी उसी अकाउंट से कटेगा जिस अकाउंट को आपने यहां लिंक किया है। चलिए loan अप्लाई करने के बाद अब हम लोग ये जानते हैं कि फ्लिपकार्ट के इस personal loan पे फीचर्स क्या-क्या मिलता है। तो भैया देखो, फ्लिपकार्ट कहता है ना कि loan भले ही हम एक्सिस बैंक से दिलवाते हैं, ये मत समझना कि loan हम देते हैं, हम loan तो एक्सिस बैंक से ही दिलाते हैं, लेकिन loan किसे देना है किसे नहीं देना है वो हम डिसाइड करेंगे। बस एक स्टेप के बाद ही आपको पता चल जाएगा कि loan आपको मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा, ठीक है जी। ये एक स्टेप के बाद ही पता चल जाएगा। लेकिन अगर आप एलिजिबल हो गए तो फिर इंस्टेंटली आप यहां से 5 लाख तक का personal loan तो बिना इनकम प्रूफ के ही ले जाओ भाई, बिना इनकम प्रूफ के आपको personal loan मिलेगा। और उसके साथ साथ अभी जो लिमिटेड पीरियड ऑफर चल रहा है उस लिमिटेड पीरियड ऑफर में आपसे प्रोसेसिंग फीस भी नहीं लिया जाएगा। इसके बाद रेट ऑफ Interest तो आपने देख ही लिया होगा, लेकिन ऐसे फ्लिपकार्ट दावा करती है कि 12.5% के ऑनवर्डिंग रेट ऑफ Interest से हम यहां से personal loan देना चालू कर देते हैं। ये फ्लिपकार्ट का दावा है, ठीक है, जो कि आपके सिबिल और आपके इनकम के ऊपर डिपेंड करता है। अगर इनकम और सिबिल अच्छा रहा तो फिर कम रेट ऑफ Interest चार्ज किया जाएगा। इसका Repayment टेन्योर मैक्सिमम 60 महीनों का मिलेगा। इसी तरह से और जो भी फीचर्स है या फिर जो भी Charges है थोड़ा बहुत बचा हुआ वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नोट कर दूंगा, आप वहां से पढ़ लेना। लेकिन बात यह है कि अगर सच में आपको नीड हो personal loan की और अभी फ्लिपकार्ट से personal loan लेने का सोच ही रहे हो तो भाई सोचो मत, यहाँ प्रोसेसिंग फीस अभी नहीं लिया जा रहा है। वैसे तो इनकम प्रूफ वैसे भी नहीं लिया जाता, लेकिन अभी जो है एक बेनिफिट और मिल रहा है कि यहाँ प्रोसेसिंग फीस आपसे नहीं लिया जाएगा। ये लिमिटेड पीरियड ऑफर है, फिर ऑफर खत्म होने के बाद प्रोसेसिंग फीस जो निर्धारित Charges है वो आपसे लगने लगेगा, लेकिन अभी प्रोसेसिंग फीस आपसे नहीं लिया जा रहा है, इनकम प्रूफ भी आपसे नहीं लिया जाएगा। तो अगर आप फ्लिपकार्ट से personal loan लेना चाहते हो तो भाई आप अभी लेट मत करना, flipkart personal loan जो है वो अप्लाई कर ही लेना। तो ये पूरा डिटेल था दोस्तों flipkart personal loan का। हमें उम्मीद है कि आपने हर एक डिटेल को अच्छे से जाना होगा, अच्छे से समझा होगा। अब ये डिसाइड करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए कि फ्लिपकार्ट से personal loan लेना है या फिर नहीं लेना है। अगर कोई सवाल हो या कोई प्रॉब्लम हो इस टॉपिक से रिलेटेड, इस वीडियो से रिलेटेड, तो आप हमसे कमेंट में पूछ सकते हो। चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, देर किस बात की, चैनल को सब्सक्राइब करें और ये वीडियो उपयोगी लगे तो इसे लाइक भी जरूर करें।